हेलो फ्रेंड्स, आपका हमारे इस YouTube channel PK study point king of concept पर स्वागत है। अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं जो बच्चे क्लास ट्वेल्थ में स्टडी कर रहे हैं उनके लिए वीडियो काफ़ी अच्छी होने वाली है, और वे स्टूडेंट जो क्लास ट्वेल्थ पास कर चुके हैं, अर्थात वे यदि तैयारी कर रहे हैं तो उनके लिए भी ये वीडियो काफ़ी उपयोगी साबित होगी। क्लास ट्वेल्थ का ये पहला वीडियो हमारा है हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। आपको बहुत ही अच्छा लगेगा, आप अंत तक इस वीडियो में बने रहिएगा, ठीक है। आइए अब वीडियो हम शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले हम लोग आवेश, आवेश से स्टार्ट करते हैं। चैप्टर की शुरुआत हम लोग आवेश से करते हैं। आवेश क्या होता है? समानता यदि हम आवेश की बात करते हैं तो आवेश मुख्यतः दो प्रकार के होते हैं, एक धन आवेश होता है और दूसरा ऋण आवेश होता है। एक धन आवेश और दूसरा ऋण आवेश। तो धन आवेश और ऋण आवेश ये दो प्रकार के हमारे आवेश हो गए, ठीक है, ये दो प्रकार के होते हैं। आप ये भी जानते रहिएगा, यदि समान प्रकार के आवेश होंगे, यदि आवेश क्या होंगे, समान प्रकृति के होंगे, तो उसमें क्या होगा, प्रतिकर्षण होगा। समान प्रकार के प्रकार के आवेशों में क्या होगा, प्रतिकर्षण होगा। तथा विपरीत प्रकार के आवेशों के बीच में आकर्षण होता है। यदि आवेश विपरीत प्रकृति के होते हैं तब उसमें क्या होगा, आकर्षण होगा। जैसे हम चुंबक देखते हैं तो चुंबक के यदि समान ध्रुव पास लाते हैं तो एक दूसरे से दूर हटते हैं, लेकिन यदि विपरीत सिरा लाते हैं तो एक दूसरे के पास आते हैं। ठीक वहीं यहाँ पर गुण लागू होता है। देखिए यहाँ पर या तो प्लस प्लस हो या तो माइनस माइनस हो तो क्या होगा, प्रतिकर्षण होगा, या एक प्लस होगा और दूसरा माइनस होगा, एक प्लस होगा और दूसरा माइनस होगा, तब क्या होगा, इसमें आकर्षण होगा, ठीक है। तो याद होना चाहिए, यदि धनात्मक आवेश है और ऋणात्मक आवेश है तो आकर्षण, यदि धनात्मक धनात्मक हो या ऋणात्मक ऋणात्मक हो तब उसके बीच में क्या होगा, प्रतिकर्षण बल लगेगा, ठीक है। देखते हैं नेक्स्ट। अब यदि हम ये सोचें, अगर आपके पास कोई पिंड या पदार्थ है, कोई पिंड या पदार्थ है, और उस पिंड से आपने ना तो इलेक्ट्रॉन को हटाया है, उस पिंड से या उस पदार्थ से आपने न तो इलेक्ट्रॉन को हटाया है और ना ही आपने उस पिंड में इलेक्ट्रॉन को ऐड किया है। तो ऐसे कंडीशन में यदि आपसे पूछी जाए कि उस पदार्थ पर, उस पदार्थ पर आवेश की मात्रा कितनी होगी, तो आप क्या बताएंगे? देखिए यहाँ पर पूछा गया है किसी चालक पदार्थ से यदि कोई इलेक्ट्रॉन न हटाया जाए तब चालक पदार्थ पर आवेश की मात्रा क्या होगी। तो क्या बताया जा रहा है यहाँ पे, क्यू की वैल्यू जीरो होगी, आवेश की मात्रा कितनी होगी, जीरो। तो आपके मन में एक सवाल ये भी आ रहा होगा कि आवेश की मात्रा जीरो कैसे है। तो जीरो इस प्रकार है क्योंकि जब आपने पिंड लिया था या पदार्थ लिया था तो उस पदार्थ में ठीक उतने ही इलेक्ट्रॉन मौजूद हैं जितने कि प्रोटॉन हैं। तो जितने इलेक्ट्रॉन मौजूद हैं और उतने ही प्रोटॉन हैं, तो ऐसे कंडीशन में, तो ऐसे कंडीशन में तो जितने इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन हैं एक दूसरे को क्या कर देते हैं, कैंसिल कर देते हैं। इसलिए हमें आवेश की मात्रा क्या मिलती है, जीरो। तो आवेश की मात्रा क्या हो जाएगी, जीरो। इसका मतलब ये नहीं होगा कि उसमें इलेक्ट्रॉन नहीं है और ना ही प्रोटॉन है, दोनों हैं परंतु दोनों समान मात्रा में हैं। ठीक है, समझ में आया होगा। नेक्स्ट देखते हैं, यदि किसी चालक पदार्थ से एन इलेक्ट्रॉन हटा दिया जाए। अब आपके दिमाग में एक बात और आएगा, चलो हमने पिछले वाले में क्या किया था, इलेक्ट्रॉन ना तो हटाया था और ना ही ऐड किया था। अब हमारे दिमाग में ये आया कि अगर हम इस पदार्थ से या पिंड से इलेक्ट्रॉन को हटाते हैं, पदार्थ या पिंड से इलेक्ट्रॉन को हटाते हैं, कितने इलेक्ट्रॉन हटाते हैं, मान लो एन इलेक्ट्रॉन हटाते हैं, तब चालक पदार्थ पर आवेश की मात्रा कितनी होगी। तो चालक पदार्थ पर आवेश की मात्रा कितनी होगी, तो ऐसे कंडीशन में यदि जो आवेश की मात्रा होगी क्यू बराबर प्लस एन ई होगी, क्यू बराबर प्लस एन ई होगी। देखो ऐसा क्यों होता है, आपने पिंड से क्या हटाया, इलेक्ट्रॉन हटाया। आपने पिंड से क्या हटाया, इलेक्ट्रॉन हटाया। तो जब आप पिंड से इलेक्ट्रॉन को हटाएंगे, तो जब पिंड से इलेक्ट्रॉन को हटाएंगे तो प्रोटॉन बचे रहेंगे, तो वही जो प्रोटॉन होते हैं वो धन आवेश के रूप में ऊपर आ जाते हैं और वही हमें प्रदर्शित होने लगते हैं। तो जितना आपने इलेक्ट्रॉन हटाया उतने प्रोटॉन क्या हो गए, खाली पड़ गए, तो वही प्रोटॉन हमें धन आवेश के रूप में प्राप्त हो जाते हैं। तो इस प्रकार हम उस चालक पदार्थ पर क्या बताते हैं, आवेश की मात्रा क्यू बराबर एन ई। क्लियर हो गया होगा। जहां एन क्या है, इलेक्ट्रॉनों की संख्या।
आगे देखते हैं। अब आपके दिमाग में यदि ऐसा भी आ जाए, यदि किसी चालक पदार्थ से यन इलेक्ट्रॉन जोड़ा जाए, यदि किसी चालक पदार्थ से यन इलेक्ट्रॉन को क्या किया जाए, जोड़ दिया जाए, मतलब आप क्या करते हैं, यन इलेक्ट्रॉन कहीं से ले आए और उस पदार्थ पर रख दिए, यानी जोड़ दिए उस पदार्थ पर। तो आप जब यन इलेक्ट्रॉन उस पर अलग से रख देंगे, अलग से डाल देंगे, तो ऐसे कंडीशन में आप इलेक्ट्रॉन ऐड कर रहे हैं, न कि प्रोटॉन ऐड कर रहे हैं। तो बताइए वहाँ पर प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन पदार्थ में पहले से मौजूद हैं जिनकी संख्या समान है, लेकिन जब आप यन इलेक्ट्रॉन अलग से उस पर ऐड करेंगे तो इलेक्ट्रॉन शो करेगा, मतलब इलेक्ट्रॉन कैसा होता है, ऋणावेशित होता है, तो वो अपनी प्रकृति को शो करने लगेगा। तो उसकी प्रकृति है कैसी, ऋणावेशित। तो जो पिंड है उस पर ऋणावेश का गुणा जाता है। तो हम यन इलेक्ट्रॉन ला रहे हैं तो हम जानते हैं कि आवेश की मात्रा कितनी हो जाएगी, तो क्यू बराबर क्या लिख लेंगे, माइनस एन ई लिखेंगे। एन आपका इलेक्ट्रॉनों की संख्या है और ई क्या है, इलेक्ट्रॉन पर आवेश है। तो इस प्रकार आप तीनों ही कंडीशनों में आवेश की मात्रा फाइंड कर सकते हैं। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट और लॉजिकल है, आप इसे अच्छे से समझिएगा, ठीक है। नहीं समझ में आता है तो वीडियो को रिवाइंड करके फिर से देख लीजिए, आपको ज़रूर समझ में आ जाएगा, ठीक है। अब हम आगे चर्चा करते हैं आवेश की इकाई पर। आवेश की इकाई, देखिए किसी भी राशि की फिजिक्स आप पढ़ रहे हैं, भौतिक विज्ञान पढ़ रहे हैं, तो आप जितनी भी राशियाँ होती हैं उनके यूनिट्स मात्रक पता होने चाहिए। अगर आपको मात्रक यूनिट्स नहीं पता है तब आप उसमें बहुत प्रॉब्लम में फंसेंगे, यानी आप क्वेश्चन को सॉल्व नहीं कर पाएंगे ठीक से, बहुत सारे क्वेश्चन फंसेंगे। देखते हैं आवेश की इकाई। आवेश का मात्रक कूलाम होता है। आवेश का मात्रक क्या होता है, कूलाम। और इसकी सबसे छोटी इकाई क्या है, इलेक्ट्रॉन होती है। इसकी सबसे छोटी इकाई इलेक्ट्रॉन होती है। देखिए यहाँ पर इलेक्ट्रॉन पर आवेश दिखाया गया है माइनस एक दशमलव छः गुणे दस करते माइनस उन्नीस कूलाम। इलेक्ट्रॉन पर द्रव्यमान नौ दशमलव एक गुणे दस करते माइनस इकतीस किग्रा। और इलेक्ट्रॉन की जैसे कि हम लोग प्रकृति जानते हैं ऋणावेशित होती है, इसी प्रकार प्रोटॉन का आवेश इलेक्ट्रॉन के आवेश के बराबर होता है। प्रोटॉन का द्रव्यमान एक दशमलव छः सात गुणे दस घाते माइनस सत्ताईस किग्रा। अल्फा कण का आवेश three point two into ten के पावर माइनस उन्नीस कूलाम होता है।
अल्फा कण बराबर क्या होता है? टू एच ई फोर, इसी के समान होता है। तो जो ये आवेश की इकाई बताई गई और ये जो पॉइंट बताए गए, इलेक्ट्रॉन पर आवेश कितना होता है, इलेक्ट्रॉन पर द्रव्यमान कितना होता है, इसकी प्रकृति कैसी होती है, प्रोटॉन का आवेश कितना होता है, प्रोटॉन का द्रव्यमान कितना होता है, अल्फा कण का आवेश कितना होता है और अल्फा कण किसके तुल्य होता है। यदि आपको इतनी चीज़ें आ रही हैं तो आप क्लास ट्वेल्थ की फिजिक्स का जो पहला चैप्टर है कूलम्ब्स का नियम, ये आसानी से पढ़ सकते हैं। ठीक है, उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। जय हिंद, जय भारत, थैंक यू.